आश Сब्सक्राइच पर भी आशिए रहा है उत्रानिए आज इसको बरुश्ट कराना है जेंगल में आ रहे हैं ऐसें उनः पिरश्स से मखे ला दू दिन से ब्रश नी गया है ले मिल्सिन एकम सबस्सें दू Entscheidung अधे कि दो चले हैं हो गए है रेडी होटल से चेक उट करने के बाद अभी हम लोग निकल पड़े हैं मसूरी के लिए हम देरादुन में थे देरादुन से अब मसूरी जा रहे हैं और बीच रास्ते में आएगा बटा वॉल तो पहले बटा वॉल हम घुमेंगे अंदें फिर आगे को जाएंगे अब हम देरादुन से निकल लए हैं और यहां का व्यू देखो अब हम पहुंच गए हैं भटा वॉल के बिल्कुल नियर बाए यहां से नीचे के लिए जाना पड़ता है वैसे रोपवे भी है बट आप चाहे तो सडक से भी जा सकते हो वो नीचे जाना है हमने पर यहां से व्यूव बट अच्छा दिखता है व्यू देखो यहां कहां हम लोगों ने रोपवे नहीं लिया हम लोगों अपनी कार से निचे जाएंगे निचे जाने का रास्ता तो बहुत सुन्दर है बट अगर आप अपनी कार से आ रहे हैं तो इक बात का द्यान रखेगा अगर आप इतने जादा ट्रेंड ड्राइवर नहीं है तो रोफे से जाएगा कुछ रोड बहुत ही धलान वाला है और बहुत ही ज्यादा चोटा है अगर कोई आगे से गाड़ी आती है तो फिर दिक्कत रहेगी निचे पहुँच गए हैं गाड़ी हमें पाक कर दी है यहां से ट्रैक है निचे के लिए छोटा ही है बहुत जाए बहुत बटानी है अंचल आप चलोगे गया अपने आप चलो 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 यहां से लेप साइड पर है अडवेंचर पाक बट हम लोगों को देखने जाना है फॉल तो हम लोग जाएंगे सीधा क्यों लगता है वेंचल थक गया है थक गया है वेंचल हमारी मरजी आए हम लोग में फॉल पे बटा फॉल काफी हाइड पे रहा है और आवाज भी बहुत तेज़ा हो यहां के तो रेंबू भी दिख रहा है यह है वो जगह जहां से फॉल नीचे हुगे रहा है यहां से पूरा इडिया दिख रहा है चलो अप उपर जाके देखते हैं कि आ कहां से रहा है पानी यह लो जी पहुंच गए सबसे उपर हो गया यहां का भी आज चलो अब चलते हैं वापिस होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और बने रहीएगा नेक्स्ट वीडियो के लिए तब तक के लिए गुद्बाइ